जी बहुत बहुत शुक्रिया देखो अभी मौसम ड्राई है पिछले एक दो दिनों से और कमिंग डेस में भी कोई सिग्निफिकेंट एक वेदर एक्टिविटी नहीं है लगबख 16th of September तक और जमू डिविजिन में खासकर 14-15 के असपास early morning फोड़ा brief showers वो सकते हैं बाकी यहां वेली में कोई सिग्निफिकेंट वेदर एक्टिविटी नहीं है बारशों के बहुत ही कम चांजी से कुछ एक जगों पर जो थंडर शावर एक्टिविटी खासकर बाद दूपर उसको रूलाउट नहीं कर सकते हैं कि दर्जिया रहत में भी थोड़ा सा इजाफा देखने को मिल सकता है जूरिंग नेक्स्ट वान वीक और लगबख टेंपरेचर्स तीस से लेके 32 डिग्री के बीच में रहेगा और मिनिमम टेंपरेचर्स भी आल्मोस्ट 14 से लेके 16 डिग्री तक रहेगा बाकी डे टाइम में बिल्कुल वेदर अच्छा रहेगा और सुबाश शाम हल्की इसी थन जैसे आज कल चल रहा है और कमिंग डेस में खासकर आप दिन बदिन थोड़ा थोड़ा बढ़ाएगा सुबाश शाम बाकी कोई मेजर वेदर एक्टिविटी खासकर बार्शूं के हवाले से फिलाल नहीं है लगबख 16 सप्टमबर तक नाई टेंपरेचर का क्या है नाई टेंपरेचर देखो मिनिमाम 14 से 16 डिगरी तक रहने के चांसी से बाकी बार्शूं के हवाले से टेंपरेचर भी अभी खासकर सप्टमबर के मेने में वड़ा सा वेदर ज्राई रहता है हमोमत और कमिंग डेस में कोई बार्शूं के चांसी बिल्कुल लग नहीं रहे